आज मैं एक ऐसी रेसिपी आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ जिससे समय कम रहे और खाना टेस्टी बने। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मूली के पत्तों की चटनी और मूली के पत्तों और muli ke Paratha. जी हाँ, और कम समय में बन जाने वाला है, क्योंकि मूली को ना तो कद्दूकस करना है ना तो इसे उबालना है, बस झटपट बन जाना है, बना देना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर चार मूली ले लिए हैं। डंठल को भी मैंने अलग कर दिया है और मूली के ऊपर और नीचे भाग को मैंने काट लिया है। इसके रेशे को भी मैं थोड़ा साफ़ कर ले रही हूँ। एक एक करके मैंने सारे मूली को साफ़ कर लिया है। अब चलिए पत्तों की आती है बारी। तो यहाँ पत्तों को हम तोड़ लेंगे। मैं डंठल को फेंक दूँगी, यहाँ मैं सिर्फ पत्तों का इस्तेमाल करूँगी। तो इस तरह से एक एक करके सारे पत्तों को मैंने साफ़ कर लिया है। मूली और उनके पत्तों को भी मैंने धुल लिया है। अब यहाँ इसे हम काट लेंगे। आप इसे मनचाहा कोई भी आकार दे सकते हैं। तो यहाँ कद्दूकस तो करना है नहीं, बस इस तरह से मैंने राउंड में काट लिया है। अब पत्तों की आती है बारी, तो बस पत्तों पे भी चक्कू चला लेना है इधर उधर फटाफट। मोटे मोटे पत्ते भी देखिए बड़े बड़े कट चुके हैं। अब यहाँ मिक्सी बाउल लेंगे जिसमें हम डालेंगे मूली, कटे हुए मूली को, और इन पत्तों को भी इसमें हम डालेंगे। पत्ते थोड़े से और डाल देती हूँ, बाकी के पत्तों को मैं बाद में इसमें डालकर पीस लूँगी, क्योंकि बाउल भर चुका है, ज़्यादा पत्ते और इसमें मूली समा नहीं रहे हैं। अब इसमें ढक्कन लगाना, इसे हमें ऐसे ही बारीक पीस लेना है। मैंने बिना पानी डाले पीसा है क्योंकि मूली में अवेलेबल पानी होता है। अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए, चार पाँच चम्मच। तो सारी मूली और मैंने पत्तों को पीस कर ले लिया है। धनिया पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काला नमक और यहाँ लेंगे हम आधा चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला ज़रूर डालें, नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे हम। अब यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे सत्तू। तो खाने वाले चम्मच से दो चम्मच मैंने यहाँ सत्तू लिया है। सत्तू का ज़रूर इस्तेमाल करें। अब इन सबको अच्छे से हमें इसमें मिक्स कर लेना है। पेस्ट में मूली के पत्ते और मूली के पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मिक्स हो चुका है। अरे ये चटनी नहीं है, चटनी नहीं है जनाब, ये तो पराठों की, पराठों का तैयार हुआ, पराठों में सनने के लिए। तो यहाँ पर गेहूं का आटा मैंने डेढ़ कटोरी बड़े कटोरी से ले लिया, तकरीबन 500 ग्राम। अब यहाँ पर डालेंगे रिफाइंड ऑयल दो चम्मच, इससे कि हमारे पराठे थोड़े से सॉफ्ट बनेंगे। अब यहाँ पर हम कसूरी मेथी का इस्तेमाल करेंगे। मैंने थोड़ा सा एक चम्मच कसूरी मेथा, मेथी ले लिया, इसको हम क्रश करके आटे में डाल देंगे। अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो इस मूली के पत्ते और मूली के पेस्ट को इसमें हम डाल देंगे। मैं आधा डाल दे रही हूँ, पहले आधा डालकर आटा गूँथूँगी। अब इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से।
देखिए, थोड़ा देर मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब अच्छे से नहीं हो पा रहा है, इसमें थोड़ा सा और हम पेस्ट डाल दे मैं टोटल पेस्ट को इसमें डाल दे रही हूँ। अब यहाँ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसको हमें इस तरह से गूँथना है जिस तरह से हम आटा गूँथते हैं। एकदम सॉफ्ट आटा गूँथ कर हम तैयार कर लेंगे। अच्छे से इसको मल उल लेंगे। ये देखिए आटा गूँथ कर हमारा तैयार हो चुका है। अब यहाँ कढ़ाई गर्म करेंगे जिसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल, आधा चम्मच जीरा, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन सूखी लाल मिर्च मैंने इस्तेमाल किया है। आप लोगों को तो पता ही होगा, चटनी में जब लहसुन की मात्रा ज़्यादा होती है तभी चटनी टेस्टी होती है। जब एक गोल्डन कलर आ जाए तब इसमें हम मूली के पत्तों को डाल देना है। मैं यहाँ तकरीबन एक मुट्ठी मूली के पत्तों का इस्तेमाल की हूँ और उतना ही मैंने हरी धनिया की पत्ती का इस्तेमाल किया। धनिया की पत्ती भी मैंने उतना ही डाल दिया है। अब इसको हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भूनना है बस। उतना ही भूनना ताकि इसके पत्ते हल्के से नर्म हो जाए, इसमें सौंधापन आ जाए बस। इस तरह से दो से तीन मिनट ही गैस पे छोड़ दिया है मैंने। अब यहाँ गैस मैंने बंद कर दिया है चूँकि हमारे पत्ते नर्म हो चुके हैं। अब इन सबको एक बाउल में निकाल लेते हैं। प्लेट में मैंने निकाल दिया है। सॉरी, अब इसे मैं ठंडा करने के लिए छोड़ दूँगी। ये देखिए चटनी का मिश्र वो तैयार हो चुका है। अब इसको हम एक बाउल में डाल देते हैं, मिक्सी बाउल में, जार में डालते हैं इसको। अब यहाँ पर इसमें हम चटनी में एक ऐसी चीज़ें डालेंगे जिससे ये बहुत ही टेस्टी होने वाला है। नमक हालाँकि तो हर चटनी में पड़ता ही है, स्वाद के अनुसार नमक ले लेंगे। अब यहाँ पर डालेंगे हम आधा चम्मच अमचूर पाउडर। जी हाँ, तो यही तो चटनी को टेस्टी चटकीला करने वाला है। थोड़ा सा दो चम्मच मैंने पानी भी इसमें डाल दिया है और ये रहा हमारा चटनी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये देखिए, मज़ेदार तीखी चटपटी और नमकीन चटनी। जी हाँ, चटनी तैयार हो चुका है। तो चलिए अब पराठा भी तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने गुथे हुए आटे से एक लोई ले ली है। अब इस पर हम परथन लगा लेते हैं। परथन लगाने के बाद इसे हम रोटी का आकार दे देंगे। ये देखिए हमारी रोटी भी बिलकर तैयार हो गई है। देखिए रोटी तैयार है। अब इस पर हम तेल डालेंगे। मैंने यहाँ रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया, आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चूँकि ये पराठे बन रहे हैं। अब अब दोनों तरफ से इस तरह से हमें फोल्ड कर लेना है। इसको हथेलियों से दबा देते हैं, उंगलियों से अच्छे से। अब ऊपर के भाग को भी चिपका लेना है और नीचे के भाग को भी इसके ऊपर रख कर इस तरह से दबा देना है। एकदम चार कोण का शेप हमें दे देना है।
तो इस तरह से हम इसे हम बेल देंगे। पराठा ज़्यादा पतला ना रहे, न तो ज़्यादा मोटा। पराठे हल्के से मोटे ज़रूर होने चाहिए। ये देखिए हल्के से मोटे हैं। तो ये पराठा हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। तो ये जाएगा सीधे तवे पर, गर्म तवे पर। यहाँ पर मैंने तवा रख दिया था स्लो फ्लेम पे हीट होने के लिए। तवा हीट हो गया, पराठे भी हल्के से सिक गए हैं, उसको मैंने पलट दिया है। ये देखिए दूसरी तरफ भी हमारे पराठे पक चुके हैं। अब यहाँ पर हम तेल डाल देते हैं चारों तरफ। अब इसे पलटे के साथ से चारों तरफ तेल को ग्रीस कर लेते हैं। अभी पराठों को पलट देते हैं, ऊपर भी थोड़ा सा ग्रीस कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारे गुब्बारे की तरह पराठे फूल गए हैं और ये पराठे हमारे बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो इसको पलट लेते हैं। अब ये सीधा जा रहा है थाली में, इसको निकाल लेते हैं, नहीं तो हमारे पराठे जल जाएंगे। और चलिए दूसरा तरीका आपको बताती हूँ। ये रोटी की तरह हमें बना लेना है, जिस तरह से हम आम रोटी बनाते हैं, नॉर्मल रोटी। बस रोटी को भी सेक लेना है दोनों तरफ अच्छी तरह से। यहाँ तेल लगा देते हैं। आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि घी से पराठे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और मुझे कुरकुरे पराठे चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ देखिए रोटी भी फूलनी शुरू हो गई है गुब्बारे की तरह। अब यहाँ पर तेल लगा देते हैं थोड़ा और। अब इसको भी पलटे के सहायता से ग्रीस कर लेते हैं। तो इस तरह से हमारे रोटी वाले पराठे भी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो ये भी तैयार हो चुका है हमारा दो तरीके से, मूली और उसके पत्तों का पराठा। तो इसको प्लेट में निकालते हैं। अब चलिए दिखाती हूँ मैं, मेरे पराठे बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। इसकी लेयर देखिए, देखिए किस तरह से कितना अच्छा लग रहा है। इसमें चार लेयर निकल गए हैं। तो इसे अब मैं तोड़कर दिखाती हूँ। तो कितना आसान है ना ये muli ke Paratha बनाना, न तो उबालने का झंझट, न तो कद्दूकस करने का झंझट। और यह किया मूली के पत्तों की चटनी के साथ। आप इसे टमाटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं, अचार के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन इस चटनी के साथ खाने का तो मज़ा ही कुछ और है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।